हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स लाई के लड्डू किसे पसंद नहीं होते हैं और हमारे बचपन की sankaranti की तो बहुत सारी यादें इससे जुड़ी होती हैं। हम बचपन में बहुत लाई के लड्डू इंजॉय करते हैं, लेकिन लाई के लड्डू घर पे बनाने में हमें बहुत ही दिक्कत महसूस होती है कि गुड़ कहीं ज़्यादा न पक जाए या फिर मुरमुरा बांधते समय गर्मा गर्म में हम कैसे उसको बांधेंगे। तो मैं आपको बताऊंगी कि लाई के परफेक्ट लड्डू हम कैसे बनाएंगे और परफेक्ट तरीके से उसको कैसे बांधेंगे। फ्रेंड्स, बहुत आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी कुछ टिप और ट्रिक्स के साथ। ये मैंने कढ़ाई में 1 कप गुड़ ले लिया है। आप इसकी जगह भेली सूखा गुड़ जो होता है वो भी ले सकती हैं। सूखा गुड़ ले रही हैं तो उसको 1 से 2 चम्मच पानी डाल के पहले धीमी आंच पे उसको मेल्ट कर लीजिएगा। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है गुड़ में, जो गीला वाला होता है। और इसको हम मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इसको हम पकाएंगे। ये देखिए जैसे मैं पका रही हूँ ना, इस तरह मीडियम फ्लेम पे हम पकाते रहेंगे और लगातार इसको हम हिलाते रहेंगे फ्रेंड्स, ताकि ये तली में जाके लगे नहीं और जले नहीं। इसलिए हमें इसको लगातार चलाते रहना है और फ्लेम हाई मत करिएगा, नहीं तो ये गुड़ बहुत तेज़ी से उफनता है और बाहर गिरने का डर लगा रहता है। और मैं आपको एक ट्रिक बता रही हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि आपका गुड़ तैयार है कि नहीं मुरमुरा डालने के लिए और लड्डू बांधने के लिए। ये देखिए, जब गुड़ में इस तरह का उबाल आने लगे और ये पक जाए और कढ़ाई को लगे कि छोड़ रहा है, तो उसी टाइम पे हम क्या करेंगे, एक कटोरी लेंगे, कटोरी में पानी लेंगे, उसमें इसकी 1 से 2 ड्रॉप गिराएंगे गुड़ की और उसके बाद उंगलियों से देखेंगे कि उसका एक गोला बन रहा है कि नहीं, यानी एक लड्डू बंध जा रहा है कि नहीं तुरंत। तो अगर आप देखिए तुरंत बंध जा रहा है, तो इस तरह अगर गुड़ बंधना स्टार्ट हो गया है या बंध जा रहा है तो समझ लीजिए परफेक्ट बन गया है गुड़। इसी टाइम पे हम गैस को कर देंगे ऑफ और थोड़ी देर तक 10 से 15 सेकेंड हम इसको घुमाएंगे कलछी से गुड़ को कढ़ाई में, ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए गुड़। इसको ठंडा होने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है फ्रेंड्स, क्योंकि सर्दियों का सीज़न चल रहा है। जब इस तरह हो जाए तो उसी टाइम पे मैंने डाला है 1 से 2 चम्मच या जितना आपको हो सके उतना भुनी हुई मूंगफली, मैंने पहले से ही भून के रखी थी। अगर आपके पास तिल है भुना हुआ तो वो डाल दीजिएगा, मेरे पास तिल नहीं था तो मैं तीसी डाल रही हूँ भुनी हुई, उससे भी स्वाद बहुत अच्छा आता है। और आपके पास अगर सोंठ पाउडर है ना तो वो भी डाल दीजिएगा, तो इससे तो स्वाद और बढ़ जाता है और सोंठ शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, गर्म होता है। अब इसी टाइम पे हम डालेंगे 3 कप मुरमुरे का, 1 कप गुड़ और 3 कप मुरमुरा। अगर आपको थोड़ा सा मीठा इसमें कम चाहिए तो आप 3 से 4 कप मुरमुरा डाल सकती हैं, नहीं तो 3 कप पर्याप्त है, इसमें परफेक्ट बन जाएगा। इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अभी कढ़ाई गर्म है तो इसी टाइम पे हमको मिक्स कर लेना है इसको पकड़ के अच्छे से। ये देखिए कलछी से चलाते हुए अब ये बिल्कुल मिक्स हो गया है। इसको हम क्या करेंगे, कढ़ाई से नीचे उतार लेंगे फ्रेंड्स, और हाथों में हम लगाएंगे तेल, और तेल लगा के और अच्छे से हम हाथों में चारों तरफ फैला लेंगे और थोड़ा सा एक गोला उठाएंगे, जितना बड़ा हमको बनाना है उतना इसमें से हम मिक्स उठाएंगे और दोनों हथेलियों से दबाते हुए इसको हम लड्डू का शेप दे देंगे। ये देखिए बहुत आसानी से बन जाता है फ्रेंड्स।
ये देखिए मैं दूसरा भी बना रही हूँ। अगर आपको अभी भी जल रहा है, आपको लग रहा है कि नहीं बंध पाएगा, हाथ से सहन नहीं हो रहा है, तो आप इस टाइम पे हाथों में पानी लगा के लड्डू बांधिएगा, बहुत परफेक्टली उससे भी बंध जाता है। ये देखिए इस तरह मैं सारा लड्डू बांध लूँगी। देखिए सारा बांध के मैंने तैयार कर लिया है। बहुत ही कुरकुरा और करारे बनते हैं फ्रेंड्स, इसकी आवाज़ भी बहुत करारी आती है। और देखिए कितने परफेक्ट बने हैं। इस तरह आप रेसिपी बच्चों को बना के खिलाइए, इंजॉय करवाइए फ्रेंड्स। अगर वीडियो पसंद आ रही हो आपको और चैनल पे पहली बार आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और लास्ट में लिख के ज़रूर बताइएगा ये रेसिपी आपको कैसी लगी और एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा, परफेक्टली बन।